हेलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल कोकिंग विद्किरजा में आज हम ऐसी रेस्पी बनाने वाले हैं जो बच्चे से लेकिए बड़े तक सबको पसंद आती है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे अगरी सेंड्विच इसलिए क्योंकि इसमें चीज का उपयोग जादा किया गया है तो स्टार्ट कर लेते हैं इस रेसीपी के लिए हमें चाहिए टोमेटो बॉल पोटेटो प्याज जो हमने स्लाइस में काट लिया है थोड़े हरे धनिया जो हमने बारिक काट लिया है और यहां हम लेंगे चीज स्लाइस, बटर और थोड़ा शड़ार चीज और मसालों में हमने लिया है चाट मसाला, थोड़ा चिली फ्लेक्स, ग्रीन चेटी जो हमने हरे धनी और मिंट से बनाया है चिली फ्लेक्स आप अवाईड कर सकते हैं अगर आप छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो चिली फ्लेक्स अवड़ कीजिए यहां मैंने कुछ slice bread के लिए हैं यह मैंने brown bread के slices लिए हैं और यहां पर मैं लेती हूँ थोड़ा salt यहां पर हम bread का एक slice लेंगे उसके एक तरफ butter को apply करेंगे evenly हम पूरा cover कर लेंगे bread के एक side को इस तरह से इसके बाद हम इसमें apply करने वाले हैं green chutney यह भी आप evenly apply कीजिए ग्रीन चट्नी के लिए हमने थोड़े हरा धनिया, mint, हरी मिर्च, प्याज, लोसुन, थोड़ा सा अमचूर पॉडर, नमक डाल के यह चट्नी रेडी किया है आप लोगे यह चट्नी बना के रख सकते हैं फ्रिज में जब भी आप sandwich बनाएं इसको apply कर सकते हैं नहीं तो कोई और snacks बनाते हैं तब आप इस चट्नी को इस्तमाल कर सकते हैं तो मैं हमेशा इसको बना के फ्रिज में रख देती हूं थोड़ा बटर और ग्रीन चट्नी apply करने के बाग इसके उपर हम रखेंगे चीज का एक slice अब इसके उपर टोमेटो slices को रख देंगे इवनली टोमेटो slice रखेंगे टोमेटो slice के उपर थोड़ा salt स्प्रिंकल करेंगे इसके बाद थोड़ा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे इस तरह से थोड़ा हमने इसमें हर्या धनिया डाल दिया है अब इसके उपर मैं रखने वाली हूँ एक और cheese slice इस तरह से इसके उपर cheese slice रख दीजिए इसके उपर हम boil किया हूँ पोटेटो रख रहे हैं और onion की slices रख देंगे इसके उपर हम स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला और salt यहाँ पर हम एक और bread का slice लेकिए उसके उपर butter अप्लाई कर देंगे butter की बाद हम इसमें अप्लाई करेंगे green chutney evenly अप्लाई कर देंगे और इसको ready की हुए sandwich के उपर रख देंगे अभी हमारा sandwich ready है इसको हम पैन में डालेंगे जो हमने पहले से गरम करने रख दिया था उससे पहले इसके उपर थोड़ा butter अप्लाई कर देंगे अच्छे से अप्लाई कर दीजे और इसको दीरे से उठाके इस तरह से इसको पैन में डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम एक साथ से यह फ्राई हो गया है हम दूसरे साथ इसको फ्लिप कर देंगे उससे पहले दूसरे साथ में हम पटर अप्लाई करेंगे इसके बाद केरफुली इसको फ्लिप कर देंगे इस तरह से तो फ्रेंट्स इस तरह से रेडी है हमारा मुंबई डबल चीज सेंडविच अब इसको हम गार्णिश कर लेते हैं गार्णिश करने के लिए इसके उपर हम शेडार चीज स्प्रेड करेंगे शेडार चीज में कंजूसी मत कीजिए धेर सरे डालिए इससे सेंडविच देखने में भी बहुत अच्छा लगता है इसके अंदर जो हमने वेजिटेबल्स डाला है उसमें आप वेरियेशन ला सकते हैं आप कैपसिकम यूज कर सकते हैं कैरेट यूज कर सकते हैं और पोटेटो आप अगर स्लाइस यूज नहीं करना चाहते तो बोईल की हुए पोटेटो को मैश कर लीजी अच्छे से उसके इसके बाद आप इसमें यूज कर सकते हैं इस तरह से और भी वेजिटेबल्स को बीन्स को कैरट को अच्छे से बारिक काट लीजे उसके बाद आप इसमें स्टफिंग की तरह दे सकते हैं मुंबई डबल चीज सेंडविच बहुत ही टेस्टी लगता है बच्चे से बहुत चाव से खाते हैं मैं चाहती हूँ कि आप लोग यह रेसिपी जरूर ट्राइ करें और मुझे अपने एक्सपिरियंस जरूर बताएं कमें सेक्शन में और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए शेयर जरूर कीजिए मुझे मालूम है आप लोग को यह रेसिपी जरूर जिसे कि मैं जो भी new upload करूँ रेसिपी आप लोग को notification आजाएगा तो आप लोग मेरे वीडियो को देख सकते हैं तो friends आपका कोई भी suggestion हो तो मुझे बताएए आपकी कोई रेसिपी की demand हो तो मुझे बताएए comment section में जिसे कि मैं आप लोगों तक वो पहुंचा सकूँ तो friends इसको आप हम सर्व कर लेंगे इसको मेडिल मैंसे आप कट कर लिजिए चाकू का इस्तिमाल कीजिए मैं तो पिजा कटर का इस्तिमाल कर सकते हैं आप लोग इसको इस तरह से काट लिजिए और इसे एक प्रेट में इस तरह से रखके सर्व कीजिए दिखिए अंदर चीज कितने बड़ेसे मेल्ड हुआ है आपको दिखाई दे रहा होगा बहुत ही यमी लग रहा है देखने में कितना कNew City लग रहा है शडार चीज जो हंने उपर से डाला है उसकी वज़े से कितना यमी लग रहा है यह बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स इस तरह से रेडी है हमारा मॉंबई डबल चीछ सेंड्विच तो अभी आपको पता लग गया होगा कि इसका नाम डबल चीछ सेंड्विच तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीचिए थैंक्यू फोर वा